जादुई शिमला मिर्ची। रूपा की शादी को अभी कुछ ही महीने हुए थे। उसका पति सूरज एक फैक्ट्री में काम करता था। कुछ समय के बाद वह फैक्ट्री बंद हो जाती है, जिससे सूरज घर पर बैठ जाता है। रूपा की सास रूपा को मनहूस कहकर रोज ताने मारती थी। रूपा जब से शादी करके अपने ससुराल आई थी, उसे कोई पसंद नहीं करता था। सास भी अपनी बड़ी बहू सुमन की ही तारीफ करती थी। जब से ये आई है, मेरे बेटे की नौकरी ही चली गई। पता नहीं कौन सी मनहूस घड़ी में मैं इसे शादी करके घर लाई थी। माँ, तुम क्यों रूपा को भला बुरा कहती हो? इसमें इस बेचारी की क्या गलती है अगर फैक्ट्री बंद हो गई तो? तू चुप कर, इसी के गुणगान करता रहता है। इस मनहूस के लिए मुझसे जुबान लड़ा रहा है। रूपा अपने पति को चुप कराती है और बोलती है, आप मेरी वजह से माँ से क्यों बहस कर रहे हो? वो मेरी भी तो माँ है, अगर मुझे कुछ बोल भी दिया तो क्या हो गया? आप काम पर जाओ। सूरज अभी छोटा मोटा काम ढूंढ रहा था और जहाँ कहीं उसे कुछ काम मिलता वो कर लिया करता था। रूपा की जेठानी सुमन रूपा से घर का सारा काम करवाती थी। उसका पति अशोक शहर में एक बड़ी कंपनी में काम करता था। सूरज की नौकरी जाने के बाद सूरज की माँ अब अशोक और उसकी पत्नी की ही तारीफ करती थी। रूपा घर और खेत दोनों का ही सारा काम करती थी। रूपा खेत में शिमला मिर्च के बीज लगा रही थी। तभी उसकी जेठानी वहां आ जाती है। अब क्या लगा रही हो? दीदी देखो ना, मैंने शिमला मिर्च के बीज लगाए हैं। सबको शिमला मिर्च कितनी पसंद है और वैसे भी सब्जियां इतनी महंगी हो गई हैं, बाजार से लेकर खाना तो बहुत मुश्किल है। अगर अच्छी फसल हुई तो दो पैसे भी आ जाएंगे। तुम्हारे हाथ से लगी सब्जी तो सबने खा ली। हम्म। ऐसा कहकर सुमन वहां से चली जाती है। इधर रूपा बीजों को पानी दे रही थी और वो घर आ जाती है। सुमन रूपा को बिल्कुल पसंद नहीं करती थी और उसके सारे काम बिगाड़ देती थी। कुछ दिनों के बाद रूपा अपने खेत में जाती है और देखती है कि शिमला मिर्च के बीज से छोटे-छोटे पौधे निकल आए थे। रूपा खुशी से अपनी सास और जेठानी को बताती है, माँ जी, मैंने खेत में शिमला मिर्च के बीज बोए थे और अब उनके पौधे बन गए हैं। आज तक तो कोई काम तूने ठीक से नहीं किया, फिर ये कैसे कर दिया?
रूपा अपनी सास के साथ खेत में जाती है तो वहाँ सारे पौधे ऊपर से टूटे हुए थे, मानो किसी ने ऊपर से सब पौधों को खा लिया हो। हे भगवान, ये सब क्या हो गया? कल तो यहाँ इतने अच्छे पौधे लगे थे, इनको किसने तोड़ दिया? तेरे हाथ ही ऐसे हैं, मैं भी कहाँ तेरी बातों में आकर पौधे देखने आ गई। भला तेरे जैसी मनहूस के हाथों से पौधे कैसे लग सकते थे? रूपा बहुत दुखी होती है और घर चली जाती है। अगले दिन वह घर से बाहर निकलती है तो देखती है कि घर के बाहर एक गाय बैठी थी। रूपा उस गाय के पास जाती है और वो गाय हाँफ रही थी। अरे, ये गाय यहाँ क्यों बैठी है और इतना क्यों हाँफ रही है? रूपा देखती है कि उसके पैर में चोट लगी थी। रूपा पानी की बाल्टी लाती है और उस गाय को पानी पिलाती है। तभी उसकी जेठानी सुमन भी वहां आ जाती है। इसको क्यों पानी पिला रही थी? यही तो है जिसने उस दिन तेरी सारी फसल खराब कर दी थी। अरे नहीं दीदी, ये बेचारी तो यहाँ बैठी थी, लगता है लोगों ने इसे बहुत मारा होगा। देखो ना, इसके पैर पर चोट भी आई है। अब तू इसकी चोट ठीक करेगी है ना? देखना कहीं तेरे हाथ का पानी पीकर ये मर ही ना जाए। ऐसा कहकर सुमन वहां से चली जाती है। माँ जी देखो, ये रूपा बाहर आवारा जानवरों को पानी पिला रही है। तभी ये जानवर ना रात को यहाँ आते हैं और सारी फसलों को खराब कर देते हैं। रूपा की सास बाहर आती है और रूपा को खूब भला बुरा सुनाती है। पता नहीं ये गवार कहाँ से मेरे गले पड़ गई है। हे गौ माता, अब तू यहाँ से चली जा, नहीं तो ये लोग तुझे मारने लगेंगे। तभी गाय पानी पीकर वहां से जा रही थी। रूपा की सास एक लंबा सा डंडा लेकर गाय को भगाने आती है। अरे माँ जी, आप कहाँ जा रही हो? वो बेचारी गाय तो चली भी गई, बस उसे पानी पीना था, पानी पीकर वो चली गई है। देख कितना गंद डालकर गई है, इस गोबर को अभी के अभी यहाँ से साफ कर। माँ जी आप जाइए, मैं इसे अभी उठा देती हूँ। रूपा एक टोकरी लाती है और उस गोबर को उठाकर उस टोकरी में डालती है। क्यों ना मैं इस गोबर को अपने खराब हुए पौधों को डाल दूं, ये तो खाद ही है और पौधों के लिए ये अच्छी भी है। रूपा उस गोबर को सारे पौधों के नीचे थोड़ा-थोड़ा डाल देती है। कुछ दिनों के बाद वो शिमला मिर्च के पौधे बिल्कुल हरे भरे हो जाते हैं और उनमें बहुत सारी शिमला मिर्च भी आ जाती है।
हे भगवान, ये क्या चमत्कार है! ये शिमला मिर्च के पौधे इतनी जल्दी बड़े हो गए और इनको तो शिमला मिर्च भी लग गई है। मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि अब ये पौधे तैयार हो पाएंगे। दीदी तो बोल रही थी जो फसल जानवर नष्ट कर देते हैं वो कभी नहीं हो पाती, लेकिन ये शिमला मिर्च तो बहुत अच्छी हो गई है। लगता है गाय का गोबर बहुत ही अच्छा होता है इनके लिए। रूपा घर जाती है और अपने पति और सास को सब बताती है। सुनो जी, आज आप काम पर मत जाओ, हमारे खेत में ना बहुत सारी शिमला मिर्च लगी है, आपको उन्हें तोड़कर मंडी में बेचकर आना चाहिए।
क्या शिमला मिर्च? तुम तो कुछ दिन पहले बोल रही थी कि वो सब बर्बाद हो गई है।
हाँ, मैंने वो उसमें गोबर की ना खाद डाल दी थी, शायद उसी से सब पौधे हरे हो गए और उनमें बहुत सारी शिमला मिर्च भी आ गई है। रूपा और सूरज खेत में जाते हैं। सूरज जब खेत को देखता है तो वो बहुत खुश हो जाता है।
अरे शिमला मिर्च तो बहुत अच्छी लगी है, सारे पौधे शिमला मिर्च से भरे पड़े हैं।
वो दोनों मिलकर पांच टोकरियां भरकर शिमला मिर्च तोड़ लेते हैं। सूरज उन्हें मंडी में बेचकर आता है, जिसके बदले उसे अच्छे पैसे मिलते हैं। जब सुमन को इस बात का पता चलता है तो वो बहुत गुस्सा हो जाती है। सुमन रात को खेत में जाती है और शिमला मिर्च के पौधों को उखाड़ने के लिए जैसे ही वो खेत में जाती है तो एक बड़ी सी गाय उसके सामने आ जाती है और सुमन गाय को देख पीछे भागती है। हे भगवान, मैं मर गई, मुझे बचा लो! और सुमन सीधा अपने घर पहुंच जाती है। आज तो वो गाय मुझे मार ही देती, पता नहीं कहाँ से आ गई थी, कहीं से भी आई हो, आज जो काम करने में गई थी अब वो गाय ही करेगी। <laughs> भगवान भी मेरी मदद कर रहे हैं इस मनहूस के काम को बिगाड़ने में। अगले दिन सूरज और रूपा फिर से टोकरियां लेकर खेत में जाते हैं। आज तक कुछ भी नहीं मिलेगा। रात को वहां इतनी बड़ी गाय जो आई थी, उसने सारे पौधे खराब कर दिए होंगे। <laughs> आई बड़ी पौधे लगाने वाली। हाँ। काफी देर हो गई थी। रूपा और सूरज अभी तक खेत से वापस नहीं आए थे। इधर सुमन घर में इनको दुखी देखने के लिए इंतजार कर रही थी। अब तक नहीं आए, लगता है वहीं दोनों बैठकर अपनी किस्मत के लिए रो रहे होंगे। हाँ, क्यों ना खेत में ही देखने चली जाऊं। हम्म, वहीं जाती हूँ, उनको देखकर ही मेरे मन को तसल्ली मिलेगी। जैसे ही सुमन खेत में जाती है तो वो देखती है कि रूपा ने सारी टोकरियां शिमला मिर्च से भरी हुई रखी थी। सुमन तो ये देखकर हैरान थी कि एक भी पौधा खराब नहीं था, बल्कि शिमला मिर्चों से भरा पड़ा था। अरे दीदी, आप भी आ गए। ये ना मैंने अलग से कुछ सब्जी निकाल के रखी है, आप इन्हें घर ले जाओ, हम अभी थोड़ी देर में आते हैं।
सुमन बिना कुछ बोले शिमला मिर्च लेकर वहां से चली जाती है। आज रात को देखना मैं क्या करती हूँ, कुछ भी नहीं छोड़ूंगी इसके खेत में। रात हो जाती है और सब घर वाले सो गए थे। सुमन हाथ में एक डंडा लेकर खेत में जाती है। अगर आज वो गाय वहां आई ना तो पहले तो उसे मारूंगी, बाद में उन सारे पौधों को तोड़ दूंगी। सुमन जैसे ही खेत में जाती है तो वो देखती है कि खेत में कोई गाय नहीं थी। जैसे ही वो पौधों को तोड़ने लगती है तो खेत में इतनी सारी गाय उसे दिखाई देती है और सब गुस्से से सुमन की ओर भागने लगती हैं। सुमन इतनी सारी गायों को एक साथ देखकर बहुत डर जाती है और वो भागने लगती है। भागते भागते वो गिर जाती है और जैसे ही वो उठने लगती है, सामने एक बड़ी सी गाय खड़ी थी। अगर आज के बाद तुम इस खेत में आई और तुमने इन पौधों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो अच्छा नहीं होगा। ये शिमला मिर्च के पौधे कोई साधारण पौधे नहीं, बल्कि जादुई पौधे हैं। इनको जो नुकसान पहुंचाने का सोचेगा उसके साथ जो होगा वो कभी सोच भी नहीं सकता। ऐसा कहते ही वो गाय वहां से गायब हो जाती है। सुमन अपने घर जाकर चुपचाप सो जाती है। सूरज और रूपा रोज शिमला मिर्च तोड़कर मंडी में दे आते थे और लोग उनकी मिर्चों को देखते तो उनकी बहुत तारीफ किया करते। पता नहीं सूरज और उसकी पत्नी ये जादुई शिमला मिर्च के पौधे कहाँ से लाए हैं। कितनी बार तोड़ने पर भी इनका फल कम नहीं हुआ। मैंने तो इस बार सूरज से ही इसका बीज लेना है और अगली बार अपने खेत में यही शिमला मिर्च उगाऊंगा।
सही बोल रहे हो भाई, मैं भी सूरज से ही इस बार शिमला मिर्च का बीज लूंगा।
ये कहानी है सूरज और उसकी पत्नी बेला की। बेला और सूरज बहुत ही ईमानदार थे पर बहुत गरीब थे। गांव में एक भयंकर बीमारी आ जाती है और उनका बेटा उसकी चपेट में आ जाता है। उनका बेटा बहुत बीमार हो गया था, उसे बचाना नामुमकिन हो रहा था। तब बेला अपने पति से बोलती है,
अजी हम क्या करें अपने बेटे को बचाने के लिए? हमारे पास तो जो भी जमा पूंजी थी हमने सब लगा दी, पर हमारा बेटा ठीक नहीं हो पा रहा। अब हम क्या करेंगे, कैसे अपने बच्चे को बचाएंगे? बेला, मैं तुझे क्या बताऊं, ये बात सोचकर मैं दिन रात परेशान रहता हूँ कि आखिर मैं अपने बच्चे को कैसे बचाऊंगा। हमारे पास तो पैसे भी नहीं है कि इसका इलाज शहर में करवा पाए, और गांव में महामारी के कारण अब कोई भी काम नहीं है जिसे मैं कर सकूं।
अजी सुनिए, मेरे दिमाग में ना एक तरकीब आ रही है। यहाँ तो कोई काम वाम है नहीं जिसे हम कर सकें और दो पैसे कमाकर अपने बेटे का इलाज करा सकें, तो क्यों ना हम शहर चलें, वहीं जाकर हम कुछ काम धंधा देखकर पैसे कमा लेंगे और अपने बेटे का इलाज भी करवा लेंगे। शहर में इसका इलाज भी अच्छे से हो जाएगा।
कह तो तुम सही रही हो बेला, पर शहर में रहेंगे कैसे? हमारे पास तो कुछ भी पैसे नहीं हैं, हम खाएंगे पिएंगे क्या? कहाँ रहेंगे? कुछ सोचा है? इतना आसान नहीं है शहर में रहना।
अजी इन सब चीजों की चिंता छोड़िए ना, देखा जाएगा। जब भगवान ने राह दिखाई है तो कोई ना कोई इंतजाम भी जरूर करेगा। आप बस चलिए। अब मेरा ना इस गांव में बिल्कुल मन नहीं लगता, हम कल ही शहर जाने की तैयारी करते हैं।
बेला और सूरज दोनों शहर जाने की तैयारी में लग जाते हैं और अपना जरूरी सामान लेकर वो दोनों शहर की तरफ चल देते हैं। पैदल पैदल सूरज अपने बेटे को कंधे पर बिठाकर और बेला जरूरी सामान लेकर चल रही थी। चलते चलते वो दोनों बहुत थक जाते हैं तो एक संतरे के पेड़ के नीचे बैठ जाते हैं।
बेला, बहुत तेज भूख लग रही है। तूने जो सुबह बनाया था खाना खाने के लिए, कुछ बचा है तो दे दे। भूख से मेरे पेट में चूहे कूद रहे हैं।
हाँ जी, आप बैठिए, मैं बस अभी खाना निकाल कर आपको देती हूँ। आप भी खा लीजिए और बाबू को भी खिला देती हूँ। उन्हें बहुत तेज भूख लग रही थी और प्यास भी। वो खाना खाते हैं और फिर सूरज पानी मांगता है।
बेला, ला दो घूंट पानी भी पिला दे, प्यास से तो मेरा दम ही निकल रहा है।
अजी पानी तो बहुत कम बचा है, अभी तो आधा रास्ता भी पूरा नहीं किया और पानी खत्म होने को है। मुन्ने को भी पानी चाहिए होगा और हम दोनों को भी प्यास लगी है। अब हम क्या करेंगे? यहाँ तो जंगल में कहीं पानी की व्यवस्था भी नहीं है। वो दोनों आपस में बातें कर रहे होते हैं कि तभी उन्हें आह की आवाज आती है, जैसे कोई कर्राह रहा हो।
बेला, तुझे किसी के कराहने की आवाज आ रही है, जैसे कोई बहुत ज्यादा दुख तकलीफ में हो?
हाँ जी, आ तो रही है, पर समझ नहीं आ रहा कि आखिर ये इतना दुखी कौन है। दूर दूर तक कोई दिखाई तो नहीं दे रहा, सिर्फ यहाँ पेड़ पौधे हैं, इसके अलावा तो कोई नहीं दिख रहा। वो दोनों बहुत सुनने की कोशिश करते हैं पर उन्हें कुछ समझ नहीं आता। तब संतरे के पेड़ में से आवाज आती है। अरे बेटा, मैं पेड़ से बोल रही हूँ, मैं वृक्ष रानी हूँ। मुझे बहुत तेज प्यास लग रही है, मेरा गला भी सूख रहा है, बहुत लंबे समय से पानी नहीं मिला। दो घूंट पानी पिला दो, नहीं तो मैं मर जाऊंगी। काफी समय से वर्षा भी नहीं हुई।
अजी, ये तो संतरे का पेड़ बोल रहा है, लगता है इन्हें प्यास लग रही है, लेकिन हमारे पास तो पानी ही नहीं है। जो थोड़ा बहुत है वो हमारे पीने के लिए भी कम है, तो हम पेड़ को कैसे पानी पिलाएं? ये तो तुम सही बोल रही हो बेला, लेकिन सोचो ना, जब हम इंसान पानी के बिना नहीं रह सकते तो ये पेड़ पौधे कैसे रह रहे होंगे। हम तो आगे जाकर अपने लिए पानी की कोई ना कोई व्यवस्था कर लेंगे, पर पता नहीं यहाँ इस पेड़ के नीचे कोई आकर बैठेगा भी या नहीं, इस पेड़ को पानी मिलेगा भी या नहीं। हम ये पानी इस संतरे के पेड़ को ही पिला देते हैं।
फिर सूरज और बेला पेड़ को जो भी उनके पास पानी था उसे पिला देते हैं, जिससे संतरे के पेड़ को बहुत संतुष्टि होती है और वो खुश होकर बोलती है, बेटा, तुमने मेरे जैसे बुजुर्ग पेड़ की प्यास बुझाई है, उसके बदले मैं तुम्हें कुछ फल देती हूँ। मेरे पेड़ से कुछ संतरे तोड़ लो और जाकर अपने आंगन में दबा देना। वो संतरा कुछ समय के बाद एक पेड़ का रूप ले लेगा और वो एक जादुई संतरे का पेड़ होगा, जिसकी ये शक्ति होगी कि जो भी तुम्हें चाहिए होगा वो सब तुम उसके सामने बोल देना, तुम्हारी सारी मनोकामना पूरी हो जाएगी।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, पर हमने आपकी मदद किसी लालच में नहीं की। आपको प्यास लगी थी इसलिए हमने आपको पानी पिला दिया।
मैं जानती हूँ तुम्हारे पास पानी भी नहीं था, तुम्हारा बच्चा भी बीमार है, फिर भी तुमने मुझे पानी पिलाया। तुम पेड़ पौधों की इतनी परवाह करते हो, उसी का फल मैं तुम्हें दे रही हूँ। अब तुम्हारी सारी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी। तथास्तु। सूरज और बेला उस पेड़ पर से कुछ संतरे तोड़कर अपने साथ शहर ले जाते हैं और वहां एक झोपड़ी बनाते हैं।
अजी देखो, जैसा उस संतरे के पेड़ ने कहा था, हमारा खुद का संतरे का पेड़ उग गया। क्या सच में ये कोई जादुई पेड़ है? बेला, वो सब तो मुझे नहीं पता। मुझे अभी सिर्फ इतना पता है कि मेरा बेटा बीमार है और हमें बहुत सारे पैसे कमाकर उसका इलाज करवाना है।
सूरज इतना ही कहता है कि संतरे के पेड़ से अचानक पैसों की बारिश होने लगती है। सूरज और बेला ये देखकर हैरान हो जाते हैं। अजी, मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा, ये संतरे का पेड़ तो वाकई जादुई संतरे का पेड़ है। देखो, ये हमारे लिए पैसों की बारिश कर रहा है।
सूरज पैसे लेकर अंदर अपने बेटे के पास जाता है तो वो देखकर हैरान होता है कि उसका बेटा अब बिल्कुल ठीक हो चुका था। पापा, मम्मी, देखो मैं बिल्कुल सही हो गया हूँ। अजी हो ना हो, ये सब हमारे जादुई संतरे के पेड़ ने किया है। हमारी एक छोटी सी नेकी के कारण आज देखो ना हमारी फूटी किस्मत ही पलट गई। भगवान आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फिर सूरज और बेला ने अपने जादुई संतरे के पेड़ से एक छोटा सा घर मांगा। तभी उनकी झोपड़ी की जगह एक छोटा सा और सुंदर सा घर बन जाता है। और फिर अगले दिन वो सूरज का कामकाज मांगते तो जादुई संतरे का पेड़ सूरज को एक अच्छी जगह नौकरी लगवा देती है। उन दोनों का जीवन बहुत अच्छे से व्यतीत होने लगा। तब सूरज बेला से कहता है, तब सूरज बेला से कहता है,
बेला, हमारे जादुई संतरे के पेड़ ने हमारी सारी इच्छाएं पूरी कर दी, पर याद रखना हमें कभी भी लालच नहीं करना और सिर्फ जरूरत की चीजें ही मांगनी है।
अजी आप चिंता मत कीजिए, मैं कभी भी अपने वरदान या भगवान के इस आशीर्वाद का गलत फायदा नहीं उठाऊंगी, बल्कि मैं तो सोच रही हूँ कि जो भी ज़रूरतमंद लोग होंगे हम उनकी मदद भी किया करेंगे।
फिर सूरज और बेला ऐसा ही करते हैं। अपने जादुई संतरे के पेड़ की मदद से वो लोगों की मदद करने लगे और कभी उनके अंदर लालच नहीं आया। हाय एवरीवन, आपको ये स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके बताना ना भूलें। और हाँ, क्या संतरा आपका भी फेवरेट फ्रूट है? अगर हाँ तो हमें कमेंट करके जरूर बताइए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye.